नमस्कार तोस्तों, मेरा नाम है शौनक और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप Facebook में नेम कैसे verify करवा सकते हैं Name verify करवाने के बाद आपका account भी verify हो जाता है और Facebook verified account को ज्यादा अच्छे से देखता है इस method से आपका अगर name change किया हुआ है पहले से तो आप 60 days के पहले भी जी हाँ 60 days के पहले भी आप name change कर सकते हैं तो चलिए एक बर facebook on करके देख लेते हैं कि इसका method क्या है तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं हम facebook में गए facebook में जाने के बाद यह जो last यह पर यह था जिसे अपना profile आता है उसके बाद सब्चे लास्ट में चला जाएए settings में settings में टैप किया फिर account setting में चाहिए फिर account setting में जैसा कि आप सब जानते हैं name change करने के लिए general में जजाना पड़ता है उसको edit किया तो edit करने के बाद यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं एक चोटा सा बटन है जिसमें लिखा हुआ है learn more यह मैं आपको दिखाना चाहूँगा यह रहा learn more में टैप कर दिया है उसके बाद सब्चे last में तो नहीं third last में third last में देखिए इधर find out why लिखा हुआ है blue color से उसको हम टैप कर देंगे उसको टैप करने के बाद यहां पे देखिए सब्चे last में लिखा हुआ है blue color से please let us know तो इसको भी हम टैप कर देंगे हाँ तो यह देखिए इधर आप अपना नाम आपका कोई middle name है तो सही नहीं है तो कोई बात नहीं आपका surname डाल देने के बाद यहां पे आपको choose करना पड़ेगा कि आप यह क्यों डाल रहे है आपसे जो name change हो है उसमें कोई spelling mistake हो है language change हो है क्या यह आपका nickname है तो नहीं है ऐसा कुछ तो ऐसा हाँ और इधर choose file choose file में आपका कोई भी identity proof जैसे कि आप माल लीजे आपका आधार card, आधार card के soft copy यह आपका school अगर आप school में पढ़ते हैं तो school का identity card यह किसी भी तरह का driving license, card, library card कुछ भी card कोई भी proof आपको चलेगा इधर आप choose file में जाके उसा कर सकते है और facebook को यह send button डबा के send कर सकते है इसे आपका account का name ही पस change नहीं होगा बलकि आपका account verify भी हो जाएगा और जैसा कि आपको मैंने पहले भी कहा था कि facebook verified account को ज़्यादा अच्छे से देखता है और उसको ज़्यादा care करता है और उसी की ज़्यादा importance भी देता है अगर आपको मेरा video पसंद आया तो like करे और मेरे चनल को subscribe करें तब तब के लिए good bye जय हिंद बंदे मातरम